WhatsApp की नई प्राइवेसी पॉलिसी क्या है और आपको किस हद तक फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत है, इसके ऊपर आज हम बात करें। मेरा नाम अकमल अंग्रेज़ी वाला और आप ये वीडियो the skill sets के प्लेटफॉर्म से देख रहे हैं। प्रोमो देखें और फिर इसके ऊपर बात करते हैं। तो जनाब आपको WhatsApp की तरफ से इस तरह का, जैसे आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, इस तरह का कोई मैसेज आपको अपडेट आया होगा कि वो अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को अपडेट कर रहे हैं और आप फ़िलहाल इग्नोर कर दें या इसको अग्री फौरी कर लें। तो आपको फरवरी तक ये इसको पॉलिसी को अग्री करना है, नहीं तो फिर आप अपनी WhatsApp को यूज़ नहीं करेंगे। कुछ लोग ये अफवाह फैला रहे हैं कि WhatsApp बंद हो रहा है, कुछ लोग ऐसी अफवाहें फैला रहे हैं कि WhatsApp आज के बाद पैसे चार्ज करेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। WhatsApp ने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट की है। वो अब आपको ये बता रहे हैं कि आपसे कौन कौन सा डेटा वो अपने पास महफूज करेंगे। पहले आमतौर पर यह होता है कि आप जो भी बात करें, आपका नाम क्या है, नंबर क्या है, किसी भी चीज़ को वो स्टोर नहीं कर रहे थे। आमतौर पर आप आराम से अपना WhatsApp यूज़ कर रहे थे। फ्यूचर में भी ऐसे ही यूज़ करते रहेंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला, ना ही कोई पैसों वाली सर्विस शुरू होने वाली कि आपको पैसे देना पड़ेंगे WhatsApp को या कोई बंद हो रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है। हाँ, वो कौन सी इन्फॉर्मेशन आपकी लेंगे, आपसे अपने पास स्टोर करेंगे, ठीक है। मतलब आपका नाम क्या है, आपका नंबर कौन सा है, कहाँ से हैं, ठीक है, और किस पर्पस के लिए आप इस्तेमाल करते हैं WhatsApp, किस तरह की बातें करते हैं। आमतौर पर पहले ये वो स्टोर नहीं कर रहे थे, वो देखते नहीं थे इसको। अब भी वो देखेंगे या नहीं देखेंगे, इससे आपको फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। जब आपको ये पता लगता है कि आपकी प्राइवेसी पॉलिसी उन्होंने चेंज की और अब आपकी इंफॉर्मेशन को वो स्टोर करेंगे, तो इसका मतलब आमतौर पर बहुत सारे लोग ये समझ रहे हैं कि वो कोई ब्लैकमेल करेंगे, इससे आपके इस डेटा को यूज़ करते हुए ब्लैकमेल यूज़ करेंगे आपको। ऐसा कुछ नहीं है। आप जो मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, इसमें हर सर्विस, हर वो सर्विस जो आप फ्री इस्तेमाल करते हैं, आप कुछ ना कुछ उसको पहले से देने हैं। जो चीज़ें आप पैसे से ख़रीदते हैं, आप प्राइवेसी नहीं देते अपनी, ठीक है। जो चीज़ें आप फ्री यूज़ कर रहे हैं इंटरनेट पर, वो सिर्फ WhatsApp नहीं, हर वेबसाइट और हर तकरीबन फ्री सर्विस जो आप यूज़ करते हैं वो आपका प्राइवेट डेटा लेती हैं आपसे और अपने पास उसको स्टोर करती हैं। अब ये वो क्यों स्टोर कर रहे हैं, ऐसा क्यों आपसे डेटा ले रहे हैं और इसका उन्होंने करना क्या है? असल में ये होता है कि जब आप फेसबुक पर आते हैं तो आपको अक्सर ऐड नज़र आते हैं, स्पॉन्सर्ड ऐड नज़र आते हैं कि आपको मुख्तलिफ़ कंपनियां अपना इश्तिहार जो है वो आप तक पहुंचाती हैं। तो फेसबुक आपका डेटा रिकॉर्ड उसके पास होता है, आपका नाम क्या है, कहाँ से हैं, क्या करते हैं, आपके म्यूचुअल फ्रेंड्स कौन से हैं, आप किन किन चीज़ों को लाइक करते हैं, किन किन चीज़ों में आपकी दिलचस्पी है। तो इन सब चीज़ों को यूटिलाइज़ करते हुए वो एडवर्टाइज़र्स को देते हैं। एडवर्टाइज़र इनको इस्तेमाल करते हुए टारगेट कर सकता है कि उनका ऐड किसके मुतल्लिका है।
अपना इश्तिहार, फ़र्ज़ कि मैं अपना कोई इश्तिहार लगाता हूँ तो मैं नहीं चाहता कि वो ब्लाइंडली जाए और मेरा खामखा पैसा ज़ाया हो जाए। सिर्फ मेरा ऐड उन लोगों तक पहुँचे जो रेलेवेंट फील्ड में, जिस सर्विस में मैं काम करूँ उससे दिलचस्पी रखते हैं। तो फेसबुक ऐसा डेटा पहले से ही आपसे स्टोर करता है, गूगल ये डेटा आपसे पहले से ही लेता है, यूट्यूब आपसे ये पहले से ही लेता है, बहुत सारी और सर्विसेज जो आप पहले से यूज़ करें, you are already given all this data जो आपसे फेसबुक या गूगल या अभी WhatsApp मांग रहा है, ये पहले से आप डेटा इंटरनेट को पहले से दे रहे हैं। आपका डेटा किसी न किसी तरीके से इंटरनेट पर पहले से मौजूद है। तो यही वाला डेटा ही अब आपसे WhatsApp मांग रहा है, ले रहा है, वो स्टोर करेगा और इसको किसी ब्लैकमेलिंग के लिए उसने यूज़ नहीं करना कि आपकी कोई प्राइवेसी लीक हो जाएगी या कोई वीडियो लीक हो जाएगी आपकी, ऐसा कुछ नहीं है। वो इस डेटे को यूज़ करते हुए वो दे दे, अपने पास स्टोर कर लेगा और फिर जो एडवर्टाइज़र्स हैं वो अपने ऐड को अकॉर्डिंगली टारगेट कर सकेंगे। फ़र्ज़ किया मैं अंग्रेज़ी पढ़ाता हूँ या अंग्रेज़ी के नॉवेल्स पढ़ता हूँ या अंग्रेज़ी मूवीज़ देखता हूँ या कुछ ऐसी चीज़ें जिनमें मेरी दिलचस्पी है, जिनको लाइक करता हूँ, शेयर करता हूँ, कमेंट करता हूँ, उसकी बुनियाद पर एडवर्टाइज़र ये तय कर पाते हैं कि उनका ऐड अकमल को दिखाना है या नहीं दिखाना, किसको दिखाना है। अपने रेलेवेंट फील्ड के लोगों को ऐड दिखाने के लिए वो डेटा यूज़ करते हैं। अब यही डेटा WhatsApp से भी जो लेके उसको एडवर्टाइजिंग के लिए वो यूज़ कर सकेंगे। बाय द वे, ये WhatsApp आ जो है फेसबुक ने कुछ अर्सा पहले 19 बिलियन डॉलर में ख़रीद लिया था। तो ज़ाहिर है इतना पैसा लगा कि उन्होंने इसको ख़रीदा है, तो ज़ाहिर है किसी न किसी काम तो उन्हें इसको लगाना है, इससे कोई वैल्यूएबल काम उन्होंने लेना है। लेकिन यकीनन आपको कोई ब्लैक मेलिंग नहीं, वो कोई भी कंपनी आपकी डेटा को ब्लैक मेलिंग के लिए यूज़ नहीं करती। किसी किस्म की कोई ख़तरे की आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। फेसबुक को आप पहले से यह सारा डेटा दे चुके हैं, बहुत सारी और सर्विसेज जिनको आप यूज़ करते हैं पहले से ये डेटा दे चुके हैं और आज तक आपको कोई मसला नहीं हुआ। आप सिर्फ इस डेटा को आपके बारे में जानते हुए मालूमात की बुनियाद पर वो ऐड आपको दिखाते हैं। आपको जितने भी ऐड आते हैं वो उन्हीं चीज़ों के मुतल्लिका होते हैं जिनमें आप दिलचस्पी रखते हैं, जिनके ऊपर आप क्लिक करते हैं, जिन लिंक्स को क्लिक करते हैं, जिन चीज़ों को लाइक करते हैं, जिन चीज़ों को शेयर करते हैं, जिन चीज़ों के ऊपर आप कमेंट करते हैं, ये बताते हैं कि आपका इंटरेस्ट किन बातों में है। इसी इंटरेस्ट और इसी समझ बूझ को कहाँ से है, किन चीज़ों में इंटरेस्ट है, इन्हीं को यूज़ करने के लिए ये वो देते हैं एडवर्टाइज़र्स को, और एडवर्टाइज़र इसको टारगेटेड ऐड आप तक पहुंचाने के लिए वो डेटा इस्तेमाल करते हैं। तो आपका डेटा महफूज है, आपको किसी किस्म की परेशानी की ज़रूरत नहीं है। आ, आगे चल के हाँ, इस डेटा को कंपनियां जो है वो बाय कर सकती हैं, कुछ कंपनियां जो आपको इसके अलावा किसी मकसद के लिए टारगेट करना चाहें, yes that could possibly happen, लेकिन आमतौर पर ऐसा नहीं होता। इसको एडवर्टाइजिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं और क्या आपको ये पॉलिसी अग्री करनी चाहिए या डिक्लाइन कर देनी चाहिए। डिक्लाइन कर देंगे तो आप WhatsApp नहीं यूज़ कर सकेंगे। बाकी बाकी और बाकी पहले आप बाकी कंपनियों को ये सर्विस डेटा पहले से दे चुके हैं और फ़र्ज़ किया आप इसको अग्री नहीं करते तो WhatsApp यूज़ नहीं कर सकेंगे। तो क्या WhatsApp के पास आपका ये डेटा फिर नहीं जाएगा? क्यों नहीं? उनके पास फेसबुक के ज़रिए आपका यही डेटा पहले से है। फेसबुक भी WhatsApp वालों का है, WhatsApp भी फेसबुक वालों का, एक ही कंपनी है, उनके पास ये डेटा पहले से आपका मौजूद है। और अगर फेसबुक पर के पास भी ना हो, जो तीस थर्ड पार्टी और कंपनीज है जिनका डेटा आप, जिनकी सर्विसेज आप यूज़ करते हैं, उन्होंने आपका डेटा लिया हुआ है पहले से, तो WhatsApp या फेसबुक ये डेटा अगर आप इन्हें डायरेक्ट खुद नहीं देते तो उनसे वो बाय करके यूज़ कर लेंगे। तो there is no turning back. आप ये डेटा जो अपने बारे में अपनी मालूमात आप पहले से, बहुत पहले से दे चुके हैं, आपका इंफॉर्मेशन इंटरनेट पर किसी न किसी कंपनी के पास पहले से मौजूद है और ये कंपनियां उस डेटे को ट्रेड करती रहती हैं, पैसों के ज़रिए, पैसे ले दे के भी एक दूसरे को ट्रेड कर लेती हैं। बहुत सारी और सर्विसेज जो ऐप्स या फ्री गेम्स या इस तरह की आप चीज़ें इस्तेमाल करते हैं वो आपको फ्री देते हैं और ये डेटा वो एडवर्टाइज़र्स को सेल करते हैं। तो ये डेटा किसी न किसी शक्ल में किसी न किसी के पास पहले से मौजूद है, जो कंपनी एक दूसरे से पैसे दे के बाय करती रहती हैं और उनका सबका मकसद सिर्फ एक होता है कि आपको टारगेट किया जाए एड्स के लिए, जिन चीज़ों में आपकी दिलचस्पी है अपनी चीज़ें बेचने के लिए, आप तक इश्तिहार पहुंचाने के लिए डेटा यूज़ किया जाता है। तो किसी किस्म का कोई ख़तरा नहीं है, आपको इसके ऊपर परेशानी होने की ज़रूरत नहीं है। देर इज़ नथिंग न्यू, ये कोई नई बात नहीं है। हाँ, आप चाहते हैं कि आप इस तरह का डेटा आप अपना प्राइवेट अभी तक जो दे चुके हैं वो ठीक है, लेकिन आगे नहीं देना चाहते, या आप चाहते हैं कि आपको एड्स भी टारगेट ना करें, किसी को आपके बारे में मालूम ना हो, तो the smartest phone, most secure phone that you can use, वो एक ऐसा फ़ोन है जो इंटरनेट कनेक्टेड नहीं है। सादा सिम वाला फ़ोन जिस पर इंटरनेट नहीं है, जिस पर सिर्फ आप कॉल्स और एसएमएस करते हैं, वो महफूज है, ठीक है। और मुझे नहीं लगता कि हम वापस उस दौर में जा रहे हैं कि हम सिर्फ मैसेज और कॉल्स पर जाएंगे, ठीक है। आगे हम बढ़ बढ़ रहे हैं, आगे की तरफ जा रहे हैं, पहले से बहुत सारा डेटा दे चुके हैं और मज़ीद और नई और बहुत सारी वंडरफुल सर्विसेज आएंगी जिनके लिए कंपनियां आपसे डेटा मांगती हैं। तो डोंट वरी, आपका ये डेटा किसी ब्लैकमेलिंग के लिए यूज़ नहीं किया जाता, सिर्फ एड टारगेटिंग के लिए यूज़ किया जाता है और ये डेटा आप बहुत सारी कंपनियों को पहले दे चुके हैं। तो आप वरी फ्री होके इस डेटा को आप अग्री कर लीजिए, वरना आप WhatsApp यूज़ नहीं कर सकेंगे। फिर आप और कंपनी अगर आप सर्च करते हैं, आप और बहुत सारी कंपनियां हैं, आप टेलीग्राम यूज़ कर सकते हैं और बहुत सारे और मैसेजिंग प्लेटफॉर्म्स हैं जिन पर आप जा सकते हैं, लेकिन क्या वो आपको फ्री दे देंगी? उनकी भी तो पॉलिसीज़ हैं। अगर अभी उनकी पॉलिसीज़ इतनी डिटेल वाली नहीं है तो आगे चल के वो भी अपडेट करेंगे, आपको इन्फॉर्मेशन देना होगी। तो डोंट वरी, इन अग्रीमेंट्स को, इन इन आपकी प्राइवेट डेटा को सिर्फ एड टारगेटिंग के लिए यूज़ किया जाता है। पूरी दुनिया में ऐसा चल रहा है, बिलियंस ऑफ पीपल जो यूज़ कर रहे हैं अपनी प्राइवेसी ट्रेड करके वो फ्री सर्विसेज लेते हैं। या आप पैसा दे के अपनी सर्विसेज पैसे से ले लें, या अपनी आप प्रोडक्ट है आपको सेल किया जाता है, आपके इंफॉर्मेशन दे के, अपना डेटा दे के आप फ्री सर्विसेज यूज़ कर सकते हैं। तो वरी नॉट, करने में कोई हर्ज नहीं है। मैंने तो पहले से ही कर लिया है क्योंकि मुझे बिज़नेस में रहना है, मुझे ऑनलाइन रहना है, तो मुझे इन सब कंपनियों के साथ चलना होगा। तो मेरा डेटा जो है वो वैसे ही मैं तो चाहता हूँ मेरा डेटा पब्लिक हो, तो डोंट वरी, आप कर सकते हैं। ये डेटा एड टारगेटिंग के लिए इस्तेमाल होता है, नो ब्लैकमेलिंग इन्वॉल्व, तो वरी नॉट। और मेरी वीडियोस देखते रहिए, सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, और आपसे अगली किसी वीडियो के साथ मुलाकात होगी। Thank you very much, bye bye.